Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, welcome to Dhaka Defence Academy. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है, अपन डेली शाम को आठ बजे General Science की इस Live Class को करते हैं। और फ्रेंड्स, इस क्लास में अपन लाइव टेस्ट के माध्यम से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस करने की कोशिश करते हैं, जो कि आपके exam RRB, NTPC, junior engineer and group D जैसे एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक हमारे लाइव टेस्ट नाइन कंप्लीट हो चुके हैं और आज अपन करने वाले हैं लाइव टेस्ट टेन, जो कि अपनी आज की क्लास है फिफ्टीन। और इससे पहले के फ्रेंड्स आपको देखने हैं तो Playlist में जाके आप वहां से देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए क्लास स्टार्ट होने से पहले। यहाँ भी फेसबुक व्हाट्सएप कर सकते हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स हमारे आ सकें। और फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जिन लोगों ने, वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन है यहाँ पे, बल्ब में निम्न में से किस गैस का प्रयोग होता है? आपको बताना है दोस्तों, which of the following gas is used in bulb. Bulb में किस गैस का प्रयोग होता है ये आपको बता, बताना है। जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग। ऑप्शन है हाइड्रोजन, ऑप्शन बी है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी है कार्बन मोनोऑक्साइड, या फिर ऑप्शन डी है आर्गन। तो फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है। जल्दी से कमेंट करेंगे तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी आर्गन। आर्गन दोस्तों बल्ब में भरी जाने वाली गैस है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट, यहाँ पे नेक्स्ट बताएंगे सभी लोग, कमेंट करेंगे जल्दी से। Which of the following gas is used for ripening of fruits, यानी निम्न में से किसका प्रयोग फलों को पकाने में किया जाता है। दोस्तों जल्दी से बताएंगे सभी लोग, किसका प्रयोग फलों को पकाने में किया जाता है। ऑप्शन ए है इथिलीन, सॉरी इथिलीन नहीं, इसको मिथिलीन हो जाएगा। ठीक है ना फ्रेंड्स, क्योंकि ऑप्शन बी और ए सेम हो जाएगा, तो हिंदी में यहाँ पे मेथिलीन लिखा है तो वही होगा। एंड ऑप्शन नंबर सी है एसीटोन, ऑप्शन नंबर डी है मीथेन। तो फ्रेंड्स आपको बताना है फलों को पकाने में कौन सा इसमें से यूज होता है। ऑप्शन नंबर चार गिवन है आपको, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे कौन सी इनमें से पकाने में यूज होती है, फलों को पकाने में कौन सा यूज होता है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी इथिलीन। इथिलीन का प्रयोग फ्रेंड्स फलों को पकाने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे K M N O four can be used as, यानी के एम एन ओ फोर को डैश के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। बताना है दोस्तों के एम एन ओ फोर, तो के एम एन ओ फोर बोलते हैं पोटेशियम परमैंगनेट को बोलते हैं। इसका केमिकल नेम होता है पोटेशियम परमैंगनेट, याद रखना है आपको। पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला होता है के एम एन ओ फोर। तो आपको बताना है किस रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। जल्दी से बताएंगे दोस्तों के एम एन ओ फोर का किस रूप में भी प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए है फर्टिलाइजर यानी उर्वरक के रूप में, ऑप्शन बी है इंसेक्टिसाइड यानी कीट कीटाणुनाशक के रूप में, ऑप्शन सी है डिसइंफेक्टेंट यानी संक्रमणनाशक रूप में। तो बताना है दोस्तों पोटेशियम परमैंगनेट यानी के एम एन ओ फोर का किस रूप में भी प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी डिसइंफेक्टेंट यानी संक्रमणनाशक के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। फ्रेंड्स याद रखना है आपको के एम एन ओ फोर को क्या बोला जाता है, पोटेशियम परमैंगनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है यहाँ पे synthetic detergent are prepared from. बताना है दोस्तों कृत्रिम अपमार्जक तैयार किए जाते हैं यानी सिंथेटिक डिटर्जेंट कैसे तैयार किए जाते हैं ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है potassium salt of higher fatty acid यानी उच्च वसीय अम्लों के पोटेशियम लवण से, या फिर option number B sodium salt sodium salt of higher fatty acid यानी उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण से, या फिर option number C hydrocarbon of petroleum यानी पेट्रोलियम के हाइड्रोकार्बन से, या फिर ऑप्शन नंबर डी ग्लिसराइड से। बताना है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग। Synthetic detergent are prepared from यानी कृत्रिम अपमार्जक तैयार किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स किससे तैयार किए जाते हैं फ्रेंड्स बताएँगे सभी लोग। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी sodium salt of higher fatty acid यानी उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण से इसको तैयार किया जाता है यानी सिंथेटिक डिटर्जेंट को। तो इसका सही जवाब होगा option number B. Next question देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है यहाँ पे, यहाँ पे बोला गया है which among the following is used in fire extinguisher यानी निम्न में से किसका उपयोग अग्निशमन यंत्र में किया जाता है यानी फायर एक्सटिंग्विशर के में कौन सी गैस का यूज किया जाता है इनमें से। Option number A carbon dioxide, option second है ऑक्सीजन, ऑप्शन थर्ड है सल्फर डाइऑक्साइड। तो ये आपको गिवन है इनमें से कौन कौन सी गैस यानी यूज होती है फायर एक्सटिंग्विशर में। तो ऑप्शन ए है only one, only two, only three या फिर ऑल ऑप्शन आर करेक्ट। आपको बताना है कि कौन सी इसमें से सही जवाब है, तीनों या फिर एक या दो या तीन। तो सही जवाब आपको बताना है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए यानी ओनली वन, कार्बन डाइऑक्साइड इसका यूज किया जाता है। तो carbon dioxide is use in fire extinguisher यानी अग्निशमन यंत्र में किसका यूज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए यानी only carbon dioxide. Next question देखेंगे फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यहाँ पे बताया गया है rock salt contains which mineral आपको बताना है रॉक साल्ट निम्न में से किस खनिज युक्त होता है, यानी रॉक साल्ट में कौन सा खनिज मिनरल्स पाया जाता है आपको बताना है। कौन सा पाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है जिप्सम, ऑप्शन नंबर बी है सोडियम, ऑप्शन नंबर सी है पोटेशियम, या फिर ऑप्शन नंबर डी मैग्नीशियम। सभी लोग बताएंगे, जल्दी से कमेंट करेंगे rock salt contains which minerals, यानी रॉक साल्ट निम्न में से किस खनिज युक्त होता है। जल्दी से कमेंट करके बताएंगे ये सभी लोग। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी यानी सोडियम। रॉक साल्ट में क्या होता है, कौन सा मिनरल होता है? सोडियम। तो इसको आपको याद रखना है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे व्हाट इज ड्राई आइस, यानी सूखी बर्फ या ड्राई आइस किसे कहते हैं। आपको बताना है ड्राई आइस किसे कहते हैं, यानी सूखी बर्फ। तो ऑप्शन आपको गिवन है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए है सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड या फिर solid nitrogen dioxide, option number C है सॉलिड सल्फर डाइऑक्साइड, या फिर ऑप्शन नंबर डी है सॉलिड वाटर यानी ठोस जल। आपको बताना है दोस्तों ड्राई आइस किसे कहते हैं, ड्राई आइस किसे कहते हैं आपको बताना है। जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग ड्राई आइस किसे कहते हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कार्बन डाइऑक्साइड, यानी सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड यानी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है उसे ही फ्रेंड्स अपन ड्राई आइस बोलते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे which acid is released when an ant bites, यानी जब एक चींटी काटती है तो कौन सा अम्ल स्रावित करती है, यानी कौन सा उसमें से अम्ल निकलता है। एक चींटी जब काटती है तो कौन सा अम्ल स्रावित करती है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए है हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, या फिर option number B formic acid यानी फॉर्मिक अम्ल, एसिटिक एसिड यानी एसिटिक अम्ल, ऑप्शन नंबर डी है फॉस्फोरिक एसिड यानी फॉस्फोरिक अम्ल। जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग, एक चींटी काटती है तो कौन सा अम्ल यानी कौन सा एसिड स्रावित करती है, कौन सा एसिड रिलीज करती है व्हेन एन आंट वाइट। जल्दी से बताएंगे दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जल्दी से बताएंगे। तो फ्रेंड्स एक चींटी जब काटती है तो कौन सा अम्ल स्रावित करती है? ऑप्शन नंबर बी यानी फॉर्मिक अम्ल, फॉर्मिक एसिड इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे है क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है which among the following is use to treat indigestion. बताना है दोस्तों पेट में भोजन के अपापचन के उपचार के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। बताना है पेट में भोजन के अपापचन के उपचार के लिए किसका प्रयोग किया जाता है आपको बताना है। ऑप्शन ए है एंटा एसिड यानी अम्लनाशक का, ऑप्शन बी है एंटीसेप्टिक यानी कीटाणुनाशक का, ऑप्शन सी है एनाल्जेसिक यानी दर्दनाशक का, या फिर ऑप्शन नंबर डी है एंटीबायोटिक बायोटिक यानी जीवाणुनाशक का। बताएंगे दोस्तों पेट में भोजन के अपापचन के उपचार के लिए कौन से प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए यानी एंटा एसिड यानी अम्लनाशक का यूज किया जाता है पेट में भोजन के अपापचन के उपचार के लिए। तो antacid use to treat indigestion, ये आपको याद रखना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, ऑप्शन क्वेश्चन है यहाँ पे which base is present in soap. बताना है दोस्तों साबुन में कौन सा क्षार उपस्थित होता है, आपको बताना है कौन सा बेस प्रेजेंट होता है साबुन में। जल्दी से बताएंगे सभी लोग, साबुन में कौन सा क्षार उपस्थित होता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए है sodium hydroxide, option number B है silicon dioxide, option number C है calcium hydroxide, option number D है अमोनियम हाइड्रोक्साइड। तो बताएंगे दोस्तों साबुन में कौन सा क्षार उपस्थित होता है, सभी लोग कमेंट करेंगे जल्दी से, जल्दी से बताएंगे। अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, साबुन में कौन सा क्षार उपस्थित होता है? तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड जो होता है वो इसमें प्रेजेंट होता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है एन ए ओ एच, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है एन ए ओ एच, जो कि एक बेस होता है यानी क्षार होता है और जो कि सोप में प्रेजेंट होता है यानी साबुन में उपस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे fire extinguishers emits which gas. बताना है दोस्तों अग्निशमन यंत्र जो होते हैं वो निम्न में से किस गैस का उत्सर्जन करते हैं। आपको बताना है दोस्तों fire extinguisher emit which gas, कौन सी गैस का उत्सर्जन करते हैं। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए है carbon monoxide, option number next है यानी क्लोरीन, ऑप्शन नंबर सी है carbon dioxide, option number D है नाइट्रोजन। तो फ्रेंड्स बताना है फायर एक्सटिंग्विशर कौन सी गैस का उत्सर्जन करते हैं, यानी अग्निशमन यंत्र जो होते हैं वो किस गैस को, बताना है जल्दी से, किस गैस को यानी निकालते हैं, किस गैस को उत्सर्जन करते हैं, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कार्बन डाइऑक्साइड को इमिट करते हैं यानी निकालते हैं अग्निशमन यंत्र यानी उत्सर्जन करते हैं। कौन सी गैस का करते हैं? Carbon dioxide. नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, बताना है सभी को, जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग। The rubbing surface of a match box has powdered glass and a little red of dash, यानी बताना है माचिस की तीली को रगड़ने के लिए डिब्बी पर बनी भूरी सतह शीशे के चूर्ण तथा लाल डैश से बनी होती है। ये आपको बताना है जो माचिस की तीली को रगड़ते हैं तो जो डिब्बी होती है उस पर बनी भूरी सतह जो होती है वो शीशे के चूर्ण तथा लाल किस चीज़ से बनी होती है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए है एंटीमनी, ऑप्शन नंबर बी है आर्सेनिक, ऑप्शन नंबर सी है सिलिकॉन, ऑप्शन नंबर डी है फास्फोरस। तो बताना है दोस्तों जल्दी से बताना है, कमेंट करेंगे सभी लोग। माचिस की तीली को रगड़ने के लिए डिब्बी पर बनी भूरी सतह शीशे के चूर्ण तथा लाल से बनी होती है। कौन किस लाल से बनी होती है? लाल फास्फोरस से बनी होती है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। जो उसके ऊपर जो सतह होती है वो शीशे के चूर्ण तथा लाल फास्फोरस से बनी होती है, ये आपको याद रखना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यानी बताना है इसमें fabric made from dash does not get wrinkled easily, यानी डैश से बने हुए वस्त्रों पर जल्दी सिकुड़ नहीं आती। बताना है दोस्तों किस चीज़ के बने कपड़ों पर जल्दी सिकुड़ नहीं आती, आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पे कॉटन यानी कपास, ऑप्शन नंबर बी है फ्लैक्स, ऑप्शन नंबर सी है सिल्क, ऑप्शन नंबर डी है पॉलिस्टर। आपको बताना है दोस्तों किस चीज़ के, इनमें से कौन सी चीज़ के बने हुए वस्त्रों पर जल्दी सिकुड़ नहीं पड़ती है, ये आपको बताना है। Fabric made from dash does not get wrinkled easily, तो जल्दी से बताएंगे। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी यानी पॉलिस्टर। फ्रेंड्स पॉलिस्टर से बने हुए वस्त्रों पर जल्दी सिकुड़ नहीं पड़ती है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी यानी पॉलिस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे बताना है सभी को which of the following gas is produce due to incomplete combustion of fuel. दोस्तों सभी लोग बताएंगे इसको, कमेंट करेंगे जल्दी से। निम्न में से कौन सी गैस ईंधन के आंशिक दहन से उत्पन्न होती है? बताना है दोस्तों निम्न में से कौन सी गैस ईंधन के आंशिक दहन से उत्पन्न होती है, यानी उसको कम ज-, आधा अधूरा जल के जो गैस वहाँ से निकलती है वो आपको बताना है। कौन सी प्रोड्यूस गैस होती है आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है carbon dioxide, option number B है carbon monoxide, option number C है मीथेन, या फिर ऑप्शन नंबर डी ईथेन। बताना है दोस्तों कौन सी गैस ईंधन के आंशिक दहन से उत्पन्न होती है, जल्दी से कमेंट करेंगे। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होती है वो इनकम्प्लीट कंबंशन ऑफ फ्यूल के कारण प्रोड्यूस होने वाली गैस होती है। तो फ्रेंड्स ये आपको याद रखना है, आंशिक दहन से उत्पन्न गैस कौन सी होती है, कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है the ozone layer is present in which atmospheric layer. Friends ये बताना है आपको। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जिन लोगों ने और वीडियो अच्छी लग रही हो तो फ्रेंड्स लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने नहीं किया है। फ्रेंड्स बताना है इस क्वेश्चन में, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे ओजोन लेयर किस सतह में पाई जाती है। बताना है दोस्तों ओजोन परत किस वायुमंडलीय परत में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर ए है लिथोस्फीयर यानी स्थल मंडल में, ऑप्शन नंबर बी है आयनोस्फीयर यानी आयन मंडल में, या फिर ऑप्शन नंबर सी है स्ट्रेटोस्फीयर यानी समताप मंडल में, या फिर ऑप्शन नंबर डी बायोस्फीयर यानी जीव मंडल में। जल्दी से कमेंट करके बताएंगे सभी लोग ओजोन परत किस वायुमंडलीय परत में पाई जाती है, कौन सी लेयर में ओजोन लेयर पाई जाती है आपको बताना है, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे।
ऑप्शन नंबर ए है लिथोस्फीयर। जल्दी से कमेंट करके बताएंगे, ऑप्शन आपके सामने है। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी ओजोन परत जो पाई जाती है वो स्ट्रेटोस्फीयर यानी समताप मंडल में पाई जाती है, वायुमंडल की परत में पाई जाती है। कौन सी परत में पाई जाती है? समताप मंडल में। तो स्ट्रेटोस्फीयर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आपको बताना है which of the following constitutes highest percentage of green house gases. बताना है दोस्तों निम्न में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस का मुख्य घटक है। बताएंगे दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे निम्न में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस का मुख्य घटक है। ऑप्शन नंबर ए है ईथेन, ऑप्शन नंबर बी है मीथेन, ऑप्शन नंबर सी है कार्बन डाइऑक्साइड या फिर ऑप्शन नंबर डी है प्रोपेन। जल्दी से बताएंगे दोस्तों main constitute percentage of green house gas कौन सी है, कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस का मुख्य घटक है। जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है वो हाईएस्ट परसेंटेज में पाई जाती है ग्रीन हाउस गैसों में से एक गैस जो होती है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड है। कौन सी गैस है मुख्य घटक ग्रीन हाउस गैस की? कार्बन डाइऑक्साइड। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, इसमें पूछा गया है सल्फर डाइऑक्साइड जो पॉल्यूशन होता है is indicated by an excessive growth of which of the following, यानी डैश की अत्यधिक वृद्धि सल्फर डाइऑक्साइड युक्त प्रदूषण की ओर संकेत करती है। किस चीज़ की अत्यधिक वृद्धि के कारण सल्फर डाइऑक्साइड युक्त प्रदूषण हो जाता है आपको बताना है। जल्दी से बताएंगे। ऑप्शन नंबर ए है एल्गी यानी शैवाल, ऑप्शन नंबर बी है लाइकेंस, ऑप्शन नंबर सी है ब्रायोफाइट्स या फिर ऑप्शन नंबर डी है प्रोटोजोआ। जल्दी से बताएंगे किस चीज़ की, इनमें से किस चीज़ की अत्यधिक वृद्धि के कारण सल्फर डाइऑक्साइड युक्त प्रदूषण हो जाता है आपको बताना है। दोस्तों जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग। तो इसका सही जवाब होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी यानी लाइकेन। तो फ्रेंड्स लाइकेन की अत्यधिक वृद्धि के कारण सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण की ओर संकेत करती है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा option number B. Next question की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इसमें पूछा गया है acute lead poisoning is also known as, यानी तीक्ष्ण लेड विषाक्तता को जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? तीक्ष्ण लेड विषाक्तता को जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए है इटाई इटाई, ऑप्शन नंबर बी है प्लम्बिज्म यानी सीसा विषाक्तता, ऑप्शन नंबर सी है न्यूरोलैगिया यानी तंत्रिकाशूल, ऑप्शन नंबर बी है बायसिनोसिस। बताना है friends acute lead poisonous is also known as, यानी तीक्ष्ण लेड विषाक्तता को किस नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, जल्दी से बताएंगे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग।
तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी दोस्तों तेज लेड विषाक्तता को किस नाम से जाता जाना जाता है? प्लम्बिज्म यानी सीसा विषाक्तता। तो इसका सही जवाब होगा option number B. Next question की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात में पेड़ के नीचे सोना उचित नहीं है क्योंकि पेड़ क्या छोड़ता है? रात में पेड़ के नीचे सोना उचित नहीं है क्योंकि पेड़ छोड़ता है, क्या छोड़ता है आपको बताना है। ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन बी है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर सी है कार्बन मोनोऑक्साइड, या फिर ऑप्शन नंबर डी है सल्फर डाइऑक्साइड। बताना है दोस्तों, ऑप्शन आपके सामने है। रात में पेड़ के नीचे सोना उचित नहीं है क्योंकि पेड़ छोड़ता है। जल्दी से कमेंट करके बताएंगे पेड़ क्या छोड़ता है। तो फ्रेंड्स पेड़ छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। तो फ्रेंड्स तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कार्बन डाइऑक्साइड। रात में पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं और फ्रेंड्स हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, इस वजह से अपन पेड़ के नीचे नहीं सोते हैं, उचित नहीं माना जाता है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब क्या था? Option number A. Next question की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, इसमें बताया गया है what is a vermicompost. बताना है दोस्तों केंचुआ खाद क्या है। जल्दी से बताएंगे दोस्तों केंचुआ खाद क्या है। ऑप्शन नंबर ए है organic fertiliser, option number B है इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर यानी अकार्बनिक उर्वरक, ऑप्शन नंबर सी है टॉक्सिक सब्सटेंस यानी विषैला पदार्थ, ऑप्शन नंबर डी है टाइप ऑफ सॉइल यानी विभिन्न प्रकार की मृदा। तो फ्रेंड्स बताएंगे केंचुआ खाद क्या है, जल्दी से बताएंगे दोस्तों केंचुआ खाद क्या है। और फ्रेंड्स जल्दी से कमेंट करेंगे केंचुआ खाद क्या है आपको बताना है। तो फ्रेंड्स केंचुआ खाद को बोला जाता है कार्बनिक उर्वरक यानी ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स इसको बोला जाता है। केंचुआ खाद क्या होता है? एक कार्बनिक उर्वरक होता है, organic fertiliser is the right answer. Next question की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, इसमें पूछा गया है दोस्तों, बताना है सभी को, who performed the first heart plantation operation in the world, यानी दुनिया में पहला हृदय प्रत्यारोपण ऑपरेशन किसने किया था फ्रेंड्स, ये आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सभी लोग कमेंट करेंगे जल्दी से। दुनिया में पहला हृदय प्रत्यारोपण ऑपरेशन किसने किया था ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है Christiaan Barnard, option number B है John Gibbon, option number C है रॉबर्ट कोच, या फिर ऑप्शन नंबर डी है डॉक्टर वेणुगोपाल। जल्दी से कमेंट करेंगे फ्रेंड्स, दुनिया में पहला हृदय प्रत्यारोपण ऑपरेशन किसने किया था ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी क्रिश्चियन बर्नार्ड जो थे, इन्होंने दुनिया में पहला हृदय प्रत्यारोपण ऑपरेशन किया था, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, the first human heart transplant was perform in, यानी पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण किया गया था, कहाँ पे किया गया था ये आपको बताना है। पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण कहाँ पे किया गया था फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर ए है अमेरिका, ऑप्शन नंबर बी है इंग्लैंड, ऑप्शन नंबर सी है South Africa, option number D है फ्रांस। जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग, पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण कहाँ पे किया गया था ये आपको बताना है।
तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी यानी साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका में पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, with which of the physiological process thrombin is associated. दोस्तों बताना है थ्रोम्बिन किस शारीरिक प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लग रही हो तो फ्रेंड्स लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जिन लोगों ने फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। चलिए फ्रेंड्स कमेंट करके बताएंगे सभी लोग थ्रोम्बिन किस शारीरिक प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है। जल्दी से बताएंगे थ्रोम्बिन किस शारीरिक प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए है एक्सक्रिएशन यानी मल त्याग, ऑप्शन नंबर बी है ब्लड क्लॉटिंग यानी खून का जमना, ऑप्शन नंबर सी है रिप्रोडक्शन यानी प्रजनन, ऑप्शन नंबर डी है ग्रोथ यानी विकास। बताना है दोस्तों थ्रोम्बिन किस शारीरिक से जुड़ा हुआ है। जल्दी से बताएंगे दोस्तों किस शारीरिक प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है थ्रोम्बिन। तो इसका सही जवाब होगा thrombin is associated with blood clotting यानी खून का जमना इस प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है। थ्रोम्बिन किसके लिए जिम्मेदार होता है? Blood clotting. थ्रोम्बिन एक प्रोटीन होती है तो ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है यहाँ पे, which vitamin is essential for blood coagulation. दोस्तों बताना है आप सभी को रक्त संग्रह के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है। जल्दी से कमेंट करेंगे फ्रेंड्स सभी, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जल्दी से बताएंगे रक्त संग्रह के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है, सभी लोग कमेंट करेंगे जल्दी से। ऑप्शन नंबर ए है vitamin E, option number B है vitamin D, option number C है विटामिन के, या फिर option number D vitamin C. जल्दी से बताएंगे रक्त संग्रह के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है। तो फ्रेंड्स कौन सा विटामिन है? ऑप्शन नंबर सी यानी विटामिन के। तो विटामिन के है जो कि एसेंशियल होता है ब्लड कोगुलेशन यानी रक्त संग्रह के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यानी इसमें बताना है jaundice is a symptom of infection of, यानी पीलिया नामक अंग का प्रभावी लक्षण क्या है, यानी जाउंडिस किसे प्रभावित करता है ये आपको बताना है दोस्तों। जल्दी से बताएंगे। ऑप्शन नंबर ए है किडनी यानी वक्र को, ऑप्शन नंबर सी है लीवर यानी यकृत को, नेक्स्ट है ऑप्शन पैंक्रिया यानी अग्नाशय को, या फिर थायराइड को। बताना है दोस्तों पीलिया नामक किस अंग को प्रभाव करता है, प्रभावित करता है, आपको बताना है। जाउंडिस किससे इफेक्ट करता है तो ये आपको बताना है जल्दी से। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा जाउंडिस लीवर को इफेक्ट करता है, यानी सबसे पहले सिम्टम्स लीवर में दिखाई देते हैं जाउंडिस के। तो फ्रेंड्स ये आपको याद रखना है। तो फ्रेंड्स ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमारे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं सभी एग्जाम्स के लिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ज़रूर, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना दोस्तों। और डेली फ्रेंड्स।